हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग क्लास टेंथ का matric exam जो Bihar Board का हुआ है 2020 में, उसके शिफ्ट टू में जो सामाजिक विज्ञान में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे गए थे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, उन सभी को देखने वाले हैं। और ये लगभग 48 क्वेश्चंस है, तो सोच के देखिए कि कितना महत्वपूर्ण है। और Bihar Board में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो हर साल रिपीट होते हैं, यानी कि बहुत से ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं। अगर आप पिछले वर्षों का जो क्वेश्चन बैंक है उठा करके देखिएगा तो बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं। इसलिए इन क्वेश्चंस को पढ़ना और समझना और याद करना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये वीडियोज़ अगर आप 2022 में matric का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, पूरा देखिएगा। और अगर इस चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और ये जो वीडियो है ना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है, उनको भी इस वीडियोस के बारे में बताना है, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है वो क्या है, क्या पूछा गया था 2020 का जो एग्जाम हुआ था शिफ्ट टू में, उससे सोशल साइंस से जो पहला क्वेश्चन था ऑब्जेक्टिव टाइप में, वो क्या था, विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ था। यानी कि उसमें पूछा गया था क्या कि जो विश्वव्यापी जो वर्ल्ड वाइड डिप्रेशन आया था, इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, संकट, आर्थिक संकट को इकोनॉमिक डिप्रेशन आया था, वो कब आया था? तो वो आया था फ्रेंड्स उन्नीस सौ उनतीस में आया था। उसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में। तो आपको ये सी वाला जो ऑप्शन है इसको चुनना था, ठीक है। तो अगर आप विश्व वर्ल्ड क्राइसिस के बारे में सुने होंगे, जो पढ़े होंगे, उन्नीस सौ उनतीस में आया था, तो वो खत्म कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतालीस चालीस तक जा करके ये जो विश्वव्यापी आर्थिक संकट था ये जा करके कब खत्म हुआ था? उन्नीस सौ उनचालीस में। और इसकी शुरुआत कब हुई थी, यानी कि क्या पूछ रहा है कि आरंभ वर्ष क्या है, यानी कि स्टार्ट कब हुआ था, तो ये हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन जो पूछा गया था वो क्या था कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब हुई थी। तो आपको पता होगा कि जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ पच्चीस में हुई थी। और इसके संस्थापक कौन थे? तो के बी हेडगेवार थे। कौन थे? के बी हेडगेवार आरएसएस के संस्थापक थे, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 27 सितंबर 1925 को हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा जो क्वेश्चन था वो क्या था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे। तो आप हिस्ट्री के बुक में पढ़े होंगे, जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में, तो उसके जो पहले अध्यक्ष थे वो कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। और इसका स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में। और इसके संस्थापक कौन थे? संस्थापक भी पूछ लेता है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो ये कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। कौन थे? ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना किया था। और उसके पहले अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। ये आपको याद रखना है, पूछा जाएगा। सिपाही विद्रोह कब हुआ था?
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सिपाही विद्रोह, इसको देश का पहला स्वतंत्रता आंदोलन भी कहा जाता है। तो ये कब हुआ था? तो ये हुआ था अठारह में। कब हुआ था? अठारह में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पांचवा नंबर जो क्वेश्चन है वो क्या है कि निम्न में कौन से संस्थान भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है, यानी कि कौन सा ऐसा संस्थान है, ये चार संस्थानों के नाम दिए हुए हैं, उनमें से आपको चुन करके ये बताना है कि भारत में कौन सा ऐसा संस्थान है जो मुद्रा जारी करता है, यानी कि मुद्रा, भारत की मुद्रा क्या है? रुपया। तो रुपया को जारी करने का अधिकार किसके पास है? तो वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। किसके पास है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसको आरबीआई भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आरबीआई। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। और क्या करें कि निम्न में निम्न में से कौन मानव जनित आपदा नहीं है, यानी कि इसमें से आपको ये चुन चुन करके बताना है कि ये जितने भी आपदाएँ हैं, आपदा का मतलब क्या होता है? संकट। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? कैलामिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैलामिटी या डिजास्टर भी बोलते हैं, ठीक है। तो आपको आ, क्या है, आपदा प्रबंधन के बारे में पढ़ना है। टेंथ क्लास में क्या पढ़ना है? आपदा प्रबंधन के बारे में। तो ये जो क्वेश्चन है वो आपदा प्रबंधन से ही है, तो इसमें से चुन करके ये बताना है कि मानव जनित आपदा नहीं है, यानी कि ये प्राकृतिक आपदा हो सकती है। तो कौन सी है? तो आतंकवाद, ये मानव जनित है, मानव के द्वारा किया जाता है। रेल दुर्घटना भी क्या है? मानव जनित आपदा है। सांप्रदायिक दंगा, ये भी मानव जनित आपदा है। सुनामी क्या है? ये प्राकृतिक आपदा है, ये सुनामी को मानव नहीं ला सकता है, ये किसके द्वारा आता है? प्राकृतिक रूप से आता है। तो इसमें क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुनामी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बाढ़ के समय लोगों को जाना चाहिए, ये भी आपदा प्रबंधन से ही क्वेश्चन है। तो क्या है कि बाढ़ के समय जब बाढ़ आती है तो लोगों को कहाँ जाना चाहिए? गांव के बाहर, खेतों में, भू उच्च भूमि पर या कहीं नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उच्च भूमि पर जाना चाहिए, जिससे हम बाढ़ से बच सके। आगे, निम्न नदियों में से किसे बिहार का शोक कहा जाता है? तो ये आपको पता होगा कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी नदी को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? कोसी नदी को। कोसी नदी को क्यों कहा जाता है? क्योंकि कोसी नदी में हर साल क्या आता है? बाढ़ आता है, और इससे बहुत सारे लोगों की, बहुत सारे लोगों का जान चली जाती है, बहुत सारे धन जो है, धन माल का क्या होता है? नुकसान होता है। इसलिए इस नदी को क्या बोला जाता है? बिहार का शोक कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। बिहार में पंचायती राज व्यवस्था का कार्यकाल है, यानी कि पंचायती राज व्यवस्था का, यानी कि पंचायत का जब चुनाव होता है तो कितने वर्षों के लिए कार्य करती है? तो वो पाँच वर्षों के लिए करती है। तो बिहार में पंचायती राज व्यवस्था का जो कार्यकाल है, यानी कि जितने समय के लिए पंचायत कार्य करती है उसको क्या बोलते हैं? कार्यकाल बोलते हैं। तो ये कितने वर्षों के लिए करती है? तो ये पाँच वर्ष के लिए करती है, ठीक है। अगर बात करें लोक, लोकसभा की, तो देश में लोकसभा की भी, की भी जो कार्यकाल है वो कितने वर्षों का होता है? पाँच वर्षों का होता है। प्रधानमंत्री जिसके सदस्य होते हैं। और अगर बात करें राज्य में विधानसभा के का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है जिसमें चीफ मिनिस्टर होते हैं, तो वो भी पाँच वर्षों का ही होता है। राष्ट्रपति का भी कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? पाँच वर्षों का होता है। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? ये भी पाँच वर्षों का होता है। तो ये जो पॉइंट्स है वो आपको क्या करना है? याद रखना है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ था? तो ये आपसे पूछा गया था कि जो जेडीयू है जिसके नेता कौन है? नीतीश कुमार, उनकी वो उस पार्टी का गठन कब हुआ था? जनता दल यूनाइटेड का, जिसका सिंबल क्या है? तीर छाप है। तो इसका गठन हुआ था 2003 में। कब हुआ था? 2003 में जनता दल यूनाइटेड, इसको शॉर्टकट में क्या बोलते हैं? जेडीयू भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? जेडीयू। तो जेडीयू पार्टी का गठन कब हुआ था? 2003 में हुआ था। और इसके गठनकर्ता यानी कि इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे जॉर्ज फर्नांडिस, नीतीश कुमार और शरद यादव। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसके नेतृत्व में 1977 में जनता पार्टी की सरकार का गठन हुआ था? यानी कि जब देश में आपातकाल लागू हुआ था 1975 में, इंदिरा गांधी ने देश में क्या लगा दिया था? आपातकाल लगा दिया था। उसके बाद जब आपातकाल 1977 में खत्म हुआ था, कब खत्म हुआ था? 1977 में। और फिर देश में क्या हुआ था? चुनाव हुआ था। तो उस चुनाव में बहुत सारे जो देश के नॉन कांग्रेस जो पार्टियां थी, यानी कि सबसे बड़ी पार्टी क्या थी देश में? कांग्रेस। और उसी का हमेशा से, यानी कि जब से देश आज़ाद हुआ था तब से कांग्रेस पार्टी का ही प्रधानमंत्री नियुक्त होकर के आ रहा था, यानी कि चुन करके आ रहा था। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ था जब देश में इमरजेंसी लागू हुआ था, आपातकाल लागू हुआ था, तो उ, उसका जब चुनाव हुआ था 1977 में, तो पहली बार किसी नॉन कांग्रेसी जो थे वो प्राइम मिनिस्टर बने थे। तो वो किसके नेतृत्व में बने थे? तो बहुत सारी छोटी छोटी पार्टियां आपस में मिल करके जितने भी सीट जीते उन सभी ने मिल करके क्या किया था? सरकार का गठन किया था, जिसका क्या नाम दिया गया था? जनता पार्टी। और इसमें बहुत से छोटी छोटी पार्टियां सम्मिलित थी। ठीक है, तो इसके नेता कौन हुए थे, यानी कि प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो वो बने थे मोरारजी देसाई। कौन बने थे? मोरारजी देसाई। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मोरारजी देसाई। आगे बढ़ते हैं, सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? तो सत्रहवीं जो लोकसभा का चुनाव है वो उसका वो कब हुआ था? 2019 में हुआ था। कब हुआ था? 2019 में। पंद्रहवीं कब हुआ था? 2008 में। पंद्रहवीं 2008 में, और अगर नौ में, और उसके बाद चौदह में, सोलहवीं कब हुई? कब हुई? पंद्रह, पंद्रहवीं जो हुआ था वो कब हुआ था? 2009 में हुआ था। सोलहवीं कब हुआ था? पाँच वर्ष बाद अगर ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? 2014 में। और तो ये हो गया पंद्रहवीं, ये हो गया सोलहवीं, और ये 2019 में क्या होगा? सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव होगा। तो ये क्या पूछा है कि सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? तो 2019 इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फूट डालो और राज करो की नीति किसने अपनाई? तो फूट डालो और राज करो की नीति जो था वो कौन अपनाया था? अंग्रेजों ने अपनाया था। अच्छा, ये फूट डालो और राज करो का मतलब क्या होता है? यानी कि लोगों के बीच में, लोगों के बीच में क्या डाल देना है? फूट डाल देना है। फूट मतलब लोगों को आपस में लड़वा देना है और अपने मजा लेना है, यानी कि अपने राज करना है। तो जो अंग्रेज थे वो क्या करते थे कि हाँ, भारत में बहुत सारे लोग रहते, बहुत से कम्युनिटी के लोग रहते, बहुत से आ, आ, क्या है कि रिलीजन के को फॉलो करने वाले लोग रहते, जैसे हिंदू हो गया, मुस्लिम हो गया, सिख हो गया, ईसाई हो गया, बहुत सारे लोग रहते थे। तो इनके बीच में आपस में एकता न हो, यानी कि ये लोग आपस में मिल करके अंग्रेजों को भगा न दे, इस चीज़ से बचने के लिए अंग्रेज क्या करते थे, कभी हिंदू को सपोर्ट करते थे, कभी मुस्लिम को सपोर्ट करते थे, और एक तरीके से आप आपस ही में क्या करवा देते थे, लड़ाई करवा देते थे। और राज करते रहते थे। तो ये जो नीति था, यानी कि ये जो तरीका था, वो कौन अपनाया था? तो अंग्रेजों ने अपनाया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? यानी कि मनुष्य का जो आर्थिक जीवन है उसमें सबसे महत्वपूर्ण स्थान क्या रखता है? जमीन, मुद्रा, खेत के कागजात, मालगुजारी के रसीद। तो आपको पता होना चाहिए कि मुद्रा सबसे बड़ी जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, यानी कि सबसे जो जीवन में मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? मुद्रा। अगर मुद्रा है तो आप क्या है, अपना कारोबार कर सकते हैं, बहुत सी चीज़ें खरीद सकते हैं, यानी कि आपका जो आर्थिक जीवन है वो बहुत ही अच्छे तरीके से चलता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुद्रा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? तो भारत का केंद्रीय बैंक किसको बोला जाता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बोला जाता है। क्या बोला जाता है? भारत का केंद्रीय बैंक, ये आपको याद रखना है। सेंट्रल बैंक नहीं पूछ रहा है, जैसे वो एक है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, वो नहीं, भारत का यानी कि इंडियन गवर्नमेंट का जो, जो इंडियन गवर्नमेंट का जो बैंक है वो क्या है? तो ऐसे बोल सकते हैं कि जो भारत का केंद्रीय बैंक है वो कौन है? Central reserve bank of India को बोला जाता है। आरबीआई को क्या बोला जाता है? भारत का केंद्रीय बैंक। और आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि आरबीआई का जो मुख्यालय है ना वो कहाँ पे है? मुंबई में है। कहाँ पे है? मुंबई में। तो आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। और इसे क्या कहा जाता है? भारत का केंद्रीय बैंक कहा जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आरबीआई कितना इंपॉर्टेंट है, कितना महत्वपूर्ण है। इससे पहले एक और क्वेश्चन आरबीआई से रिलेटेड आ चुका है, तो आपको याद रखना है कि आरबीआई को पढ़ के जाना है। आगे बढ़ते हैं, व्यवसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? यानी कि जैसा कि आपको पता होगा कि इस, इसका जो राष्ट्रीयकरण है वो उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ उनहत्तर में। और ये था क्या कि बहुत से ऐसे कॉमर्शियल बैंक्स थे, उनको इंदिरा गांधी ने क्या किया था, उस समय के प्रधानमंत्री कौन थे? इंदिरा गांधी। तो इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या कर दिया था कि चौदह जो निजी बैंक थे यानी कि प्राइवेट बैंक थे, उनको उनका क्या कर दिया था? राष्ट्रीयकरण कर दिया था। यानी कि एक तरीके से सोच सकते हैं कि उसके ऊपर वो वो किसकी संपत्ति बना दी? देश की संपत्ति बना दी। यानी कि वो क्या हो गया? सरकारी बैंक में तब्दील कर दिया गया। यानी कि जो प्राइवेट बैंक थे इसको क्या कर दिया गया? सरकारी बैंक बना दिया गया और इसके ऊपर सरकार का कंट्रोल स्थापित कर दिया। तो ये कौन की थी? इंदिरा गांधी की थी। कब की थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में, यानी उन्नीस जुलाई, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चौदह जो निजी बैंक थे उनका क्या कर दिया गया था? राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, हीराकुंड बांध है, तो हीराकुंड जो बांध है वो कहाँ पे है? तो ये उड़ीसा राज्य में है। किसमें है? उड़ीसा राज्य में हीराकुंड बांध। और किस नदी पे है? अगर पूछा जाए कि हीराकुंड बांध किस नदी पे है तो ये महानदी पे है। ये आपको याद रखना है कि जो हीराकुंड बांध है ना वो किस नदी पे है? महानदी पे है। महानदी पे है। और महानदी है कहाँ पे? उड़ीसा में है, ठीक है। तो आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, सुंदरवन है। सुंदरवन कहाँ पे है? तो जैसा कि आपको पता होगा कि सुंदरवन डेल्टा के नाम से फे-, बहुत फेमस है। तो सुंदरवन कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में। जिस जगह पे गंगा नदी, गंगा नदी जा करके बे ऑफ बंगाल में गिरती है, उस जगह पे क्या है? बहुत बड़ा डेल्टा, बहुत बड़ा डेल्टा बना हुआ है, बहुत ही उपजाऊ भूमि है और वहाँ पे सुंदरी वन है। सुंदरी वन यानी कि सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं। वहाँ पे बहुत से ऐसे पेड़ है जिसको क्या बोला जाता है, सुंदरी बोला जाता है। और उसी सुंदरी वृक्ष के कारण वो जो जंगल है, वो जो एरिया है, उसको क्या बोला जाता है, सुंदर वन बोला जाता है। तो ये कहाँ पे है, पश्चिम बंगाल में है। आगे बढ़ते हैं, एल्यूमिनियम बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है? तो बॉक्साइट का उपयोग होता है। किस खनिज का होता है? बॉक्साइट का उपयोग होता है, आप पढ़े होंगे। आगे बढ़ते हैं, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये आपको पता होना चाहिए, न्यूयॉर्क में, पेरिस में, मास्को में, कहाँ पे हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, यानी कि जो द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन था वो कहाँ पे हुआ था? वो नैरोबी केन्या में हुआ था। ये आपको पता होना चाहिए कि द्वितीय जो पृथ्वी सम्मेलन था, तो अभी तक पांच पृथ्वी सम्मेलन हुए हैं ये, और पांचों का हमने जगह और कब हुआ है ये सारी चीज़ें लिख दी हैं, तो ये आपको नोट कर लेना है, यानी कि वीडियो को पॉज करना है और अपने कॉपी में नोट कर लेना है कि जो पहला पृथ्वी सम्मेलन हुआ था वो कब हुआ था, उन्नीस सौ बहत्तर में, और ये कहाँ पे हुआ था, स्टॉकहोम स्वीडन। स्वीडन की राजधानी जो स्टॉकहोम है वहाँ पे क्या हुआ था, पहला पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। कब हुआ था, उन्नीस सौ बहत्तर में। उसके बाद दस, हर एक दस वर्ष के बाद ये जो पृथ्वी सम्मेलन है ये आयोजित करने का निर्णय लिया गया। तो पहला अगर उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ तो दूसरा कब होगा, दस साल बाद, यानी उन्नीस सौ बेरासी में। तो जो दूसरा पृथ्वी सम्मेलन हुआ था वो कब हुआ था, उन्नीस सौ बेरासी नैरोबी केन्या में हुआ था। और तीसरा कब होगा, उन्नीस सौ बानवे में। तो उन्नीस सौ बानवे में कब हुआ था, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में हुआ था। तो रियो डी जेनेरियो ब्राजील का एक शहर है, वहां पे क्या हुआ था, तीसरा पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। चौथा जो है दस साल बाद कब हुआ, दो हज़ार दो में, और ये कहाँ पे हुआ, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में हुआ। पांचवा 2012 में हुआ और ये कहाँ पे हुआ, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में ही हुआ। तो ये आपको पांचों याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, कोई भी पूछ, पूछा जा सकता है। अभी मान लीजिए यहाँ पे द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन पूछ लिया, मान लीजिए तृतीय पूछ सकता है, प्रथम पूछ सकता है, तो ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, वियना कांग्रेस कब हुआ था, यानी कि वियना जो कांग्रेस है ये कब हुआ था, अठारह सौ पंद्रह में हुआ था। कब हुआ था, अठारह सौ पंद्रह में। और वियना कांग्रेस जो है यूरोपीय देशों के राजदूतों का एक सम्मेलन था। क्या था कि जितने भी यूरोपीय राजदूत थे इनका एक सम्मेलन था जो सितंबर अठारह सौ चौदह से लेकर के, सितंबर अठारह सौ चौदह से लेकर के अठारह सौ पंद्रह को वियना में आयोजित किया गया था। इसी को क्या बोला गया, वियना कांग्रेस बोला गया। तो ये कब हुआ था, अठारह सौ पंद्रह में। आगे बढ़ते हैं, फ्रैंकफर्ट की संधि पर हस्ताक्षर कब हुई थी? तो फ्रैंकफर्ट की संधि पर जो है हस्ताक्षर वो कब हुआ था, अठारह सौ इकहत्तर में हुआ था। कब हुआ था, अठारह सौ इकहत्तर में हुआ था। और ये फ्रैंको प्रूसिया युद्ध के अंत, अंत में दस मई अठारह सौ इकहत्तर को फ्रैंकफर्ट में क्या हुआ था, ये शांति संधि की गई थी, जिसको क्या बोला जाता है, फ्रैंकफर्ट की संधि। तो ये आपको पता होना चाहिए ये कब हुआ था, अठारह सौ इकहत्तर में। आगे बढ़ते हैं, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो जो कार्ल मार्क्स थे जिन्हें समाजवाद का जनक भी कहा जाता है, तो जो कार्ल मार्क्स थे इनका जन्म कहाँ हुआ था, जर्मनी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था, जर्मनी। आगे बढ़ते हैं, दास कैपिटल का प्रकाशन कब हुआ था? तो दास कैपिटल जो बुक है इसके राइटर कौन है, कार्ल मार्क्स हैं। कौन है, कार्ल मार्क्स ही है, कार्ल मार्क्स। दास कैपिटल के जनक कौन है, कार्ल मार्क्स हैं, ठीक है। तो ये इसका प्रकाशन कब हुआ था, यानी कि दास कैपिटल कब इन्होंने प्रकाशित किया था, तो अठारह सौ सड़सठ में किया था। कब किया था, अठारह सौ सड़सठ में। और दास कैपिटल क्या है, एक बुक है, और इस बुक के लिखने वाले कौन है, कार्ल मार्क्स हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन रबी फसल है? तो जैसा आपको पता होगा कि रबी फसल क्या होता है, रबी फसल क्या होता है, खरीफ फसल क्या होता है, जायद फसल क्या होता है। तो रबी फसल जो है ना वो वो क्या होता है, ठंड के मौसम यानी कि नवंबर से लेकर के जनवरी, फरवरी, मार्च के बीच में क्या किया जाता है, ये फसल होता है। तो ये जो फसल है जैसे ज्वार हो गया, धान हो गया, गेहूं हो गया, जूट हो गया या गेहूँ धान ज्वार हो गया, तो ये जो रबी फसल है वो कौन है, गेहूं है। यानी कि ये ही क्या है, ठंड के मौसम में नवंबर में इसकी क्या की जाती है, बुआई की जाती है नवंबर दिसंबर में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, गेहूं हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई थी? तो Tata iron and steel company का जो स्थापना है वो कब हुआ था, 1907 में हुआ था। कब हुआ था? 1907 में हुआ था जमशेदपुर में। और इसके संस्थापक कौन थे? जमशेद जी टाटा थे। आगे बढ़ते हैं, बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन है? तो ये चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें बताना है कि बिहार का सबसे बड़ा शहर, नगर का मतलब क्या होता है शहर, तो सबसे बड़ा शहर कौन है? पटना, भागलपुर, हाजीपुर, दरभंगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आपको पता होगा ये पटना है। आगे बढ़ते हैं, कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है? तो कुशेश्वर जो स्थान है ना वो किस जिला में है? दरभंगा जिला में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो जो बसपा है जिसके अभी सुप्रीमो कौन है, मायावती हैं। तो इस ये जो पार्टी थी बसपा, बहुजन समाजवादी पार्टी, इसके संस्थापक कौन थे? कांशीराम थे। कौन थे? कांशीराम। आगे बढ़ते हैं, लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है? यानी कि अगर लोकतंत्र की जो उपलब्धि है उसमें सबसे सहायक क्या है, यानी कि लोकतंत्र को अच्छे तरीके से चलाने के लिए सबसे जो जरूरी चीज़ है वो क्या है? जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया हुआ है कि निर्धनता, ऑप्शन में क्या है, निर्धनता, अशिक्षा, विषमता या फिर विकास। तो जाहिर सी बात है कि जितनी भी चीज़ें, निर्धनता होगी तो क्या है, लोकतंत्र उतना सक्सेसफुल नहीं होगा, अशिक्षा होगी तो और भी बहुत मुश्किल है लोकतंत्र को सक्सेसफुल होना, और विषमता अगर है तो उसमें भी क्या है, लोकतंत्र सक्सेसफुल नहीं हो सकता है। तो क्या है कि अगर लोकतंत्र की उपलब्धियों को और बढ़ाना है तो उसमें सबसे जो जरूरी चीज़ है वो क्या है, विकास। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, विकास। आगे बात करते हैं, दल बदल कानून लागू होता है। अब ये दल बदल का क्या कानून क्या है, तो जैसा कि आपको पता होगा कि जितने भी आ, बहुत सारी भारत में क्या है, बहुत सी पॉलिटिकल पार्टियां हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर लेते हैं तो बीजेपी है, कांग्रेस है, जेडीयू है, आरजेडी है, बहुत सारी पार्टियां हैं। अब क्या होता है ना कि जब इलेक्शन होता है तो मान लीजिए जब इलेक्शन होता है तो उसमें आ, उसमें क्या होता है कि आ, एक मान लीजिए मेजोरिटी लाना होता है। क्या क्या लाना होता है, अगर मान लीजिए आप इलेक्शन हो रहा है बिहार, अगर एक एग्जांपल लेते हैं, बिहार में कितनी सीटें हैं विधानसभा की, तो है 243। अब कोई भी पार्टी अगर सरकार बनाना चाहती है, यानी कि अपना चीफ मिनिस्टर इलेक्ट करना चाहती है, तो उसके लिए क्या चाहिए कि 243 सीटों पे चुनाव होता है, यानी कि हर एक पार्टी अपना अपना कैंडिडेट उतारती है और और वहाँ पे क्या करती है कि इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती है। और जब इलेक्शन का रिजल्ट आता है तो बिहार में किस कोई भी पार्टी अगर 122 का आंकड़ा पार कर लेती है, यानी कि 243 में से जिस भी पार्टी को 122 कैंडिडेट जीत जाते हैं, वो क्या कर सकती है, यहाँ पे बिहार में अपना सरकार बना सकती है, यानी कि अपना मुख्यमंत्री का कैंडिडेट नियुक्त कर सकता है। अब बात करते हैं कि मान लीजिए किसी भी स्थिति में, जैसा कि आपको पता होगा कि बहुत सी पॉलिटिकल पार्टियां चुनाव लड़ती हैं, तो मान लीजिए किसी भी पार्टी को क्या है कि उतने कैंडिडेट नहीं आए, तब क्या होता है ना कि ये लोग जोड़ तोड़ करने लगते हैं। यानी कि मान लीजिए इस आरजेडी से कुछ, मान लीजिए जेडीयू को 100 सीट आ गया, ठीक है, अब इसको कम कितना हो रहा है, मान लीजिए 22 कैंडिडेट कम हो रहा है। अब क्या होगा कि आरजेडी के कुछ विधायकों को ये कहेगा तुम मेरे में आ जाओ और हम क्या करेंगे, यहाँ से 22 एक्स्ट्रा करके और अपना सरकार बना लेंगे। तो ये जो तरीका है तो ये गलत है ना, आरजेडी को क्या हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा। तो इस चीज़ को रोकने के लिए क्या किया गया है कि एक नियम बनाया गया है जिसको क्या बोलते हैं, दल बदल कानून बोलते हैं। यानी कि आप दल नहीं बदल सकते, यानी कि जिस दल में है उसी दल में रहिए। अगर आप दल बदल करके दूसरे दल में चले जाते हैं और आप मान लीजिए आरजेडी के विधायक और चले जाते हैं जेडीयू में, और तब आपका विधायकी जो है वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। यानी कि अगर आप इस पार्टी को छोड़ करके इस पार्टी में जाना चाहते हैं तो आपकी विधायकी भी क्या चली जाएगी, स्वतः चली जाएगी। यानी कि आरजेडी वाला जा करके कंप्लेन कर देगा, बोलेगा देखिए ये मेरी पार्टी का टिकट पे चुनाव लड़ा और जीत करके और दूसरी पार्टी में चला गया, तो ये गलत बात है। तो इस चीज़ को रोकने के लिए क्या बनाया गया था, दल बदल कानून लाया गया था। तो ये किसके ऊपर लागू होता है, तो ये लागू होता है सांसदों और विधायकों पर, ठीक है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है, निम्न में कौन बीमारू राज्य है? तो बीमारू राज्य में क्या आता है, बिहार आता है। किसको बोला जाता है, बिहार को क्या बोला जाता है, बीमारू राज्य बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि ये पिछड़ा है, इसके कारण क्या है, यहाँ के, यहाँ पे अभी हाल ही में जो डेटा जारी किया गया है नीति आयोग के द्वारा, उसमें क्या बोला गया है कि बिहार में 50% से ज़्यादा लोग जो हैं वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में हैं, यानी कि हर एक तरीके से गरीब है। बहुत सारी चीज़ों के, चीज़ों को अगर लेकर के चलते हैं तो उसमें बिहार की गरीबी क्या है, बहुत ज़्यादा है। तो इसमें क्या बोला गया है कि बीमारू राज्य किसको बोला जाता है, तो बिहार को बोला जाता है। आगे बात करें, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पे, तो विश्व व्यापार संगठन जिसको डब्ल्यू टी ओ भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, डब्ल्यू टी ओ। डब्ल्यू का मतलब वर्ल्ड, टी से मतलब ट्रेड और ओ से मतलब ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि विश्व में जितने भी व्यापार होते हैं उन सबको कंट्रोल करता है, यानी उनकी देखरेख करता है, उनको नियंत्रित करता है, कोई गलत तरीके से ट्रेड ना करे, इसके, इसके ऊपर निगरानी कौन रखता है, डब्ल्यू टी ओ रखता है। तो इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है, जेनेवा में, स्विट्जरलैंड जेनेवा में है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचपन में, पंचानवे में हुई थी। कब हुई थी, उन्नीस सौ पंचानवे में। आगे बढ़ते हैं, भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? तो भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ था, उन्नीस सौ तिरानवे में पारित हुआ था, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, बिहार संपन्न है, बिहार जो है वो किस चीज़ में संपन्न है? तो बिहार कृषि में संपन्न है, यानी कि यहाँ पे खेती बाड़ी बहुत अच्छी है। यहाँ के जो, यहाँ की जो मिट्टी है वो बहुत ही उपजाऊ है और यहाँ पे पानी की भी उपलब्धता हो जाती है। तो यहाँ पे कृषि क्या होता है, बहुत अच्छे तरीके से होता है। तो बिहार किस चीज़ में संपन्न है? कृषि में। आगे बात करें, वाष्प चालित रेल इंजन का आविष्कार किया था, कौन किया था? तो जेम्स वॉट ने किया था। कौन किया था? जेम्स वॉट ने। आगे बात करें, मुंबई में प्रथम सूती कपड़ा मिल किस वर्ष स्थापित हुआ था? तो ये हुआ था अठारह सौ चौवन में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? तो बोल्शेविक क्रांति क्या कब हुआ था? नवंबर 1917 में हुआ था। कब हुआ था? नवंबर 1917 में। आगे बात करें, मार्टिन लूथर कौन थे? ये जो चालीसवां नंबर क्वेश्चन है कि मार्टिन लूथर कौन थे? तो मार्टिन लूथर समाज सुधारक थे, ठीक है। और इससे पहले वाला जो शिफ्ट था, यानी कि शिफ्ट वन 2020 के सोशल साइंस एसएसटी के का जो पेपर हुआ था शिफ्ट वन में, उसमें उसमें भी मार्टिन लूथर से रिलेटेड क्वेश्चन था, जिसमें इनको ये बोले, इनका एक वाक्य दिया हुआ था, एक शब्द, मतलब एक वाक्य इनका दिया हुआ था जो इन्होंने बोला था कि मुद्रण क्या ईश्वर की दी हुई महानतम then है, एक तोहफा है। तो ये कौन बोले थे? मार्टिन लूथर ही बोले थे। तो ये शिफ्ट वन में दिया हुआ था क्वेश्चन, यानी कि मार्टिन लूथर से शिफ्ट वन और शिफ्ट टू दोनों में क्वेश्चन आया था। तो ये क्या थे? समाज सुधारक थे। आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवीं लोकसभा में महिलाओं की कितनी भागीदारी थी? यानी कि जो पंद्रहवीं लोकसभा 2009 में हुआ था, 2009 में जो लोकसभा का इलेक्शन हुआ था, उसमें महिलाओं की संख्या कितनी थी? 69 थी, 59 थी। कितनी थी? 59। और ये परसेंटेज में हो जाता है कितना परसेंट? बारह दशमलव दो जीरो परसेंट होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में कौन केंद्र शासित प्रदेश है? तो जैसा कि आपको पता होगा, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, चंडीगढ़, केरल। तो जैसा कि आपको पता होगा, केरल, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ ये सब क्या है? राज्य है। जबकि चंडीगढ़ क्या है? एक केंद्र शासित प्रदेश है, यानी कि इसका शासन व्यवस्था कौन देखते हैं? राष्ट्रपति देखते हैं, केंद्र के द्वारा देखा जाता है। आगे बात करें, बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ? तो बांग्लादेश कब हुआ था? कब स्वतंत्र हुआ था? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में स्वतंत्र हुआ था। जैसा कि आपको पता होगा, इसके लिए क्या हुआ था? भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था और भारत ने पाकिस्तान का दो बार दो टुकड़ा कर दिया था। यानी कि जैसा कि आपको पता होगा कि जैसा कि पता होगा कि ये अगर इंडिया का मैप ड्रॉ करते हैं तो एक एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं तो इधर क्या है? वेस्ट पाकिस्तान है। जैसा कि आपको पता होगा मैप में ऊपर वाला हिस्सा नॉर्थ को दिखाता है, नीचे वाला साउथ को, राइट साइड वाला क्या है ईस्ट को, और ये वेस्ट को दिखाता है। तो पाकिस्तान एक यहाँ था और एक ये वाला जो हिस्सा है इंडिया का, ये नागालैंड, असम, मिजोरम वाला एरिया है। और यहाँ पे क्या है, एक मुस्लिम मेजोरिटी एरिया था। जैसा कि आपको पता होगा कि भारत का विभाजन धर्म के आधार पर हुआ था, यानी कि मुस्लिमों की जो मेजोरिटी थी एक पश्चिम साइड में और एक पूरब साइड में, तो एक वेस्ट पाकिस्तान हो गया, इसको पाकिस्तान बना दिया गया और इसको भी पाकिस्तान बना दिया गया। अब क्या हुआ कि ये जो वेस्ट पाकिस्तानी थे वो ईस्ट पाकिस्तानी जो बंगाली लैंग्वेज बोलते थे, इनसे हेट करते थे, यानी कि घृणा करते थे और इनके ऊपर जुल्म कर रहे थे। तो बहुत से लोग बांग्लादेश से भाग भाग करके कहाँ गए थे? इंडिया में आ गए थे। इससे इंडिया में क्या हो गया था कि माइग्रेंट्स का संकट बढ़ गया था। तो इसीलिए इस समय की प्रधानमंत्री कौन थी? भारत की इंदिरा गांधी थी। तो इंदिरा गांधी ने क्या किया था? पाकिस्तान के साथ युद्ध किया था और पाकिस्तान के दो टुकड़े यानी कि बांग्लादेश को क्या कर दिया था? लिबरेट करवा दिया था, आज़ाद स्वतंत्र करवा दिया था। तो इस, ये कब हुआ था? उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। आगे बढ़ते हैं, पटना नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है? तो इसको महापौर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? महापौर। आगे बढ़ते हैं, तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पे है? तो तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है? महाराष्ट्र में है। किस राज्य में वनों का सबसे अधिक विस्तार है? तो सबसे ज़्यादा अगर कहीं पे जंगल है तो कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। ये आपको पता होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा जंगलों का क्षेत्र है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे विस्तार? तो मध्य प्रदेश में है। आगे बढ़ते हैं, रेल वर्कशॉप स्थित है। तो रेल वर्कशॉप कहाँ पे है? जमालपुर में है। कहाँ पे है? जमालपुर। और ये रेल वर्कशॉप से रिलेटेड ये क्वेश्चन शिफ्ट वन में भी आया था। आगे बात करें तो मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है। तो जो मेट्रो है वो कहाँ पे चलती है? तो जैसा कि आपको पता होगा ना, तो धनबाद में चलती है, या फिर या फिर गुवाहाटी कहीं नहीं चलता है, बल्कि दिल्ली में चलता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे 48 क्वेश्चन जो हर एक शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। ठीक है ना, शिफ्ट वन में भी 48 क्वेश्चन पूछे गए थे ऑब्जेक्टिव, और शिफ्ट टू में भी 48 क्वेश्चन पूछे गए। तो सोच के देखिए कि कितना महत्वपूर्ण है। और अगर आप इन क्वेश्चंस को एक या दो बार रिवाइज करते हैं तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा? बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएगा। ये आने वाला जो 2022 का एग्जाम है इसमें बहुत ही आ, क्या है, ज़्यादा चांस है कि ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। जैसा कि आपने देखा बहुत से क्वेश्चन तो शिफ्ट में ही रिपीट हो जाते हैं। तो इसलिए इन जितने भी प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं उन सभी का एक वीडियो सीरीज आएगा, यानी कि हर एक सब्जेक्ट से रिलेटेड, जैसे सोशल साइंस हो गया, साइंस हो गया, हिंदी हो गया, बहुत से ऐसे जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उन सभी का आ, क्या है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के सीरीज आने वाले हैं, वीडियोज आने वाले हैं। तो प्लीज़ उन सभी को कंप्लीट देखिएगा। और अभी सोच रहे हैं कि जितने भी matric का जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनका क्विक रिवीजन का वीडियो अपलोड किया जाए, तो उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।